हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की वीडियो में हम कक्षा चार के विषय पर्यावरण अध्ययन के Question Paper को आंसर सहित सॉल्व करेंगे, जो कि NDMC के द्वारा दिया गया है। तो बच्चों सभी बच्चे अपने अपने Question Paper को मिलान करेंगे कि आपने कितने आंसर सही किए हैं और कितने गलत किए हैं। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं बच्चों। क्वेश्चन वन है, रिक्त स्थान भरिए। एक समुद्री जंतु है, तो क्या है बच्चों? मछली। नेक्स्ट है चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? One zero nine eight child helpline number है। नेक्स्ट है नृत्य असम राज्य से संबंधित है, कौन सा नृत्य? बिहू। नेक्स्ट है गुरुद्वारे में एक साथ खाना पकाने और खाने को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? लंगर कहा जाता है। नेक्स्ट है को घावों पर लगाया जाता है ताकि वे जल्दी ठीक हो सकें, तो किसको लगाया जाता है? हल्दी को। अब देखते हैं बच्चों अगला क्वेश्चन, सही या गलत कथन का चयन कीजिए। फर्स्ट है दिव्यांग छात्रों के लिए स्कूलों में रैंप का निर्माण किया जाता है, तो बच्चों ये बात सही है, इसलिए सही है। नंदिता अपनी माँ के इलाज के लिए मुंबई आई थी, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है पिता के छोटे भाई को मलयालम में चिट्टपन कहा जाता है, तो बच्चों ये भी सही है। नेक्स्ट है कारखानों से निकला हुआ रसायन जल को प्रदूषित करता है, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है पोलियो प्रदूषित जल पीने से होने वाली बीमारी है, तो बच्चों ये गलत है। प्रदूषित जल से टाइफाइड होता है, हैजा होता है। नेक्स्ट है निम्न प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में दीजिए। क्वेश्चन है ग्रीष्म ऋतु में मिलने वाले एक फल का नाम बताइए। तो बच्चों एक फल का नाम है आम। डॉक्टर वहीदा को प्रिज्म की उपाधि किसने दी? तो बच्चों डॉक्टर वहीदा को प्रिज्म की उपाधि वहीदा के पिताजी ने दी। नेक्स्ट है एक मसाले का नाम बताइए जो कई मसालों का मिश्रण है, it means मिलकर बना है जो कई मसालों से, गरम मसाला। नेक्स्ट है एक जलजनित रोग का नाम बताइए, तो जलजनित रोग है टाइफाइड। नेक्स्ट है किसी एक त्योहार का नाम बताइए जिसे हम अन्य परिवारों के साथ मिलकर मनाते हैं, तो ऐसे त्योहार हैं होली, दीपावली और ईद, आप कोई भी एक लिख सकते हैं। नेक्स्ट है किसी एक रक्षा बल का नाम लिखिए, तो रक्षा बल है बच्चों सीमा सशस्त्र बल। नेक्स्ट है चित्र को पहचान कर नाम लिखिए। यहाँ पर चित्र दिए गए हैं, इन्हें पहचानना है कि चित्र में क्या है और आंसर लिखना है। तो पहले चित्र में क्या है? ट्रैक्टर। दूसरे चित्र में क्या है बच्चों? ये क्या है? झोपड़ी है ये।
नेक्स्ट है, ये क्या है बच्चों? ये लौंग है। क्वेश्चन है, हमें सब्जियों और फलों का इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह से धो लेना चाहिए, क्यों? तो बच्चों इसका आंसर है, हमें सब्जियों और फलों का इस्तेमाल करने से पहले उन्हें अच्छी तरह से इसलिए धो लेना चाहिए क्योंकि आजकल सब्जियां और फलों पर विभिन्न प्रकार की कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव किया जाता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती हैं। अगला क्वेश्चन है, बुनकर अपने पारंपरिक कार्यों को क्यों छोड़ते जा रहे हैं? तो बच्चों इसका आंसर है, बुनकर अपने पारंपरिक कार्य इसलिए छोड़ते जा रहे हैं क्योंकि रेशम लगातार महंगा होता जा रहा है। बड़े दुकानदार बुनकरों को साड़ी का बहुत कम पैसा देते हैं और स्वयं वे ऊंचे दामों में साड़ियों को बेच देते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रतिभा के अनुसार क्या उचित नहीं था? तो बच्चों इसका आंसर है, प्रतिभा को यह बात उचित नहीं लगती थी कि उसके लिए एक नियम और उसके भाइयों के लिए दूसरा नियम था। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.